हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel physics classes में। आपको पता है कि हमने क्लास नाइन्थ की Science स्टार्ट की हुई है और Science में मैंने आपको चैप्टर कराया है गति, ठीक है। जो हमारा चैप्टर चल रहा है वो गति चैप्टर चल रहा है। इससे पहले मैंने इसकी एक क्लास बना दी है, ठीक है। अगर उसमें आपको कोई क्वेश्चन है, कुछ समझ नहीं आया तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आज जो हमारी ये है, ये दूसरी क्लास है, सेकंड लेक्चर है, सेकंड पार्ट है गति चैप्टर का, गति यानी कि motion, ठीक है। ये चीज़ें हमने पढ़ ली थी इस चैप्टर में, motion में। आज हम जो देखेंगे वो देखेंगे गति वाले चैप्टर में पार्ट टू। पार्ट टू में हमने यहाँ बहुत मूल राशियाँ देख ली थी। इसमें पार्ट वन में अदिश राशियाँ क्या होती है, सदिश राशियाँ क्या होती है, दूरी और विस्थापन में अंतर देख लिया था। अगर नहीं समझ आया तो मैं दोबारा आपको बता देता हूँ। दूरी और विस्थापन, जो दूरी होता है कुल तय की गई पथ की लंबाई दूरी कहलाती है, और प्रारंभिक और अंतिम बिंदु के बीच की दूरी कहलाती है विस्थापन। विस्थापन आपकी न्यूनतम दूरी होती है, और आप देखेंगे जो दूरी होगी वो अदिश राशि होगी और जो विस्थापन होगा वो विस्थापन आपका सदिश राशि होती है। तो आज जो दूसरी क्लास है, सेकंड पार्ट है, इसमें हम देखने वाले हैं दूरी तथा विस्थापन में अंतर, कि दूरी यानी कि distance और विस्थापन यानी कि displacement, दोनों में क्या-क्या अंतर होता है ये हमें बताना है। तो सबसे पहला अंतर है, हम इनकी परिभाषाएं लिखेंगे। पहला, दूरी की परिभाषा कि किसी वस्तु द्वारा तय की गई कुल पथ की लंबाई दूरी कहलाता है, और विस्थापन में लिखेंगे कि वस्तु की प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी आपकी क्या कहलाती है, विस्थापन। तो यहाँ देखिए, वास्तविक पथ, जो कोई वस्तु अपनी प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति के बीच चलती है का माप उसकी दूरी कहलाता है। जितनी भी टोटल पाथ चला है, टोटल रास्ता उसने ट्रेवल किया है, सबको जोड़ दो, कोई दिशा नहीं देखनी, कोई कुछ नहीं देखना, तो आपके पास क्या निकल जाएगा, दूरी निकल जाएगा। और अगर विस्थापन में देखना है तो देखिए कहाँ से वो चलना स्टार्ट हुआ था और कहाँ पर वो अब है, इन दोनों के बीच की जो शॉर्टेस्ट distance होगी, न्यूनतम दूरी होगी, वो कहलाती है आपकी विस्थापन। अभी मैं आपको एक न्यूमेरिकल कराऊंगा, आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो दूरी होती है आपकी एक अदिश राशि है, अदिश राशि होगी तो केवल इसमें क्या होगा, परिमाण। क्या होगा, केवल परिमाण। जबकि आप देखेंगे जो आपके पास विस्थापन होता है, विस्थापन एक सदिश राशि होता है, तो इसमें दिशा के साथ साथ परिमाण भी होगा, दिशा भी होगी प्लस क्या होगा, परिमाण भी होगा, ठीक है। तो दूरी एक अदिश राशि है और विस्थापन एक सदिश राशि है। सदिश का मतलब सदिश, दिशा सहित, आपको दिशा सहित बताना है। जैसे मैं आपसे कहूं कि मेरे घर की दूरी 30 मीटर है, या मैं कहूँ मेरे घर की दूरी 30 मीटर उत्तर है, तो जैसे ही दिशा का बोध हुआ उत्तर, तो ये आपका विस्थापन हो जाएगा। और ऊपर हमने ना कोई दिशा बताई ना कुछ, केवल परिमाण है 30 मीटर, तो ये आपकी क्या हो जाएगी, दूरी हो जाएगी। इस तरह से आप देखेंगे कि किसी भी वस्तु द्वारा जो तय की गई दूरी होती है कभी भी ऋणात्मक या शून्य नहीं होती। क्या कभी जीरो दूरी आप तय कर सकते हो? मैं आपसे कहूँ आपने दूरी तय करनी है जीरो, जीरो का मतलब आपने दूरी ही तय नहीं करी, आप गति की अवस्था में नहीं आए, इसका मतलब रुके हुए हैं। तो आप देखेंगे यह हमेशा धनात्मक होती है, मतलब दूरी का मान दो, चार मीटर, पाँच मीटर। क्या कभी सुना है माइनस पाँच मीटर दूरी? आंसर है नहीं सुना हमने दूरी। और कभी भी शून्य नहीं हो सकती, तो जो दूरी होती है वो कभी भी शून्य नहीं हो सकती। इसके अलावा आप देखेंगे जो विस्थापन होता है वो प्लस भी हो सकता है, यानी कि धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है। धनात्मक एवं शून्य, और यहाँ पर आप लिख लेना ऋणात्मक। तो धनात्मक, ऋणात्मक या शून्य कुछ भी हो सकता है आपके पास विस्थापन। क्यों? क्योंकि विस्थापन में दिशा आती है, अगर गति की दिशा में है तो पॉजिटिव आएगा, गति के विपरीत है तो ऋणात्मक आएगा। और उसके बाद प्रारंभिक और अंतिम बिंदु एक ही बिंदु पर है तो आपका विस्थापन शून्य होगा। नेक्स्ट, दूरी किसी रेखीय पथ में विस्थापन के बराबर हो सकती है या उसके मापन विस्थापन के मापन से अधिक होता है। मतलब ये समझ लीजिए आप फॉर्मूला क्या, कि जो दूरी होती है दूरी वो हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू होगी विस्थापन के। मतलब दूरी का मान हमेशा या तो बड़ा होगा विस्थापन से या बराबर होगा। अगर आप ये कहने लगे कि क्या सर विस्थापन का मान ज़्यादा हो सकता है दूरी से, विस्थापन का मान ज़्यादा हो सकता है दूरी से, तो मैं कहूँगा नहीं, विस्थापन कभी भी दूरी से ज़्यादा नहीं हो सकता। विस्थापन का मान हमेशा या तो दूरी के बराबर होगा या फिर क्या होगा, दूरी से क्या होगा, कम होगा। ठीक है, तो इस पॉइंट को आप रिमेंबर रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। तो अब देखते हैं क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देखिए इस क्वेश्चन को देखेंगे आपको दूरी और विस्थापन का क्लियर हो जाएगा, कोई भी दिक्कत आएगी फिर मैं बताऊंगा आपको। यदि कोई वस्तु अर्ध गोलाकार पथ पर चल रही है, ठीक है, गोलाकार कैसे बनता है, इस तरह से गोला बनता। उसने कहा है अर्ध गोलाकार है, मतलब उसने आधा ट्रेवल किया है, तो हमने यहाँ आधा गोला बना दिया, इस तरह से गोला है और यहाँ से चलना उसने स्टार्ट किया, इस तरह वो चल रही है, जिसकी त्रिज्या 10 मीटर है। इसकी त्रिज्या आपको पता ही है सभी को, ये क्या है, 10 मीटर। त्रिज्या कितनी है, 10 मीटर। त्रिज्या 10 मीटर है तो व्यास कितना होगा, 20 हो जाएगा, 10 इधर 10 इधर, छोड़िए वो। और यदि प्रारंभिक और अंतिम स्थितियां ए और बी हैं, प्रारंभिक स्थिति ए है ये रहा, और अंतिम स्थिति क्या है, बी है, तो इस स्थिति में वस्तु द्वारा किया गया विस्थापन और दूरी निकालिए। अर्धकार का तब समझ में आएगा, पहले मैं आपको पूरा बता देता हूं। ये अर्ध, अर्ध क्या है, अर्ध गोलाकार है, मैं मानता हूं पूरा चलाओ, वो ए से चलना स्टार्ट किया, आर त्रिज्या है, ओ इसका सेंटर है, यहाँ से चलना स्टार्ट किया, आधा ना चलकर उसने एक पूरा चक्कर लगा दिया। मान लीजिए कि आपने ए पॉइंट से चलना स्टार्ट किया और बी पॉइंट पर, बी भी यहीं पर है, यहीं पर रुक गए। मतलब इसका ये है कि आप एक ग्राउंड है, आपके घर के आसपास कोई ग्राउंड होगा, आप देखना, उसमें एक पूरा चक्कर लगा दीजिए, उसकी त्रिज्या आर है, गोलाकार ग्राउंड है, उसके चक्कर लगाइए, तो उसमें आप कितनी दूरी तय करेंगे बताइए, और कितना विस्थापन होगा। तो अगर आपको परिभाषा याद है तो दूरी और विस्थापन आप समझ जाएंगे। देखिए आपने यहाँ से चलना स्टार्ट किया और इस पर चल रहे हैं, इस पथ पर चल रहे हैं, इस तरह से दूरी होती है कुल तय की गई पथ की लंबाई। तो ये पथ की लंबाई क्या कहलाती है वृत्ताकार पथ की, बताइए। वेरी गुड, इसको हम बोलते हैं इसकी परिधि। क्या बोलते हैं इसकी? परिधि। और वृत्त की परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर. तो तय की गई दूरी कितनी होती है एक संपूर्ण चक्र में? Two pi are. जबकि मैं आपसे कहूं कि विस्थापन कितना होगा तो आप कहेंगे सर यही प्रारंभिक बिंदु था, यही अंतिम बिंदु है, मतलब यहीं से चलना उसने स्टार्ट किया और यहीं पर वो रुक गया, इसका मतलब उसने कोई भी विस्थापन तय नहीं किया। इतना मतलब क्या हुआ कि विस्थापन यहाँ पर शून्य है। क्या हुआ? विस्थापन यहाँ पर क्या है? शून्य है। तो ये संपूर्ण चक्र की बात हो गई। अब मैं बात करता हूँ अर्धचक्र की, ठीक है। उसने क्वेश्चन में कहा है अर्धचक्र, तो अर्धचक्र में दूरी बतानी है कितनी दूरी। मैंने बताया था दूरी चलेगा वो वृत्ताकार पथ पर कितनी, टू पाई आर. अब उसने अर्धचक्र में चली है तो टू से डिवाइड कर देंगे, आधी चलेगा तो कितनी चलेगा, पाई आर. कितनी चलेगा, पाई आर. पाई की वैल्यू रख दीजिए बाईस बटे सात या तीन बटे वो थ्री पॉइंट फोर, और आर कितना दिया है उसने दस इंटू दस, तो कितना आएगा three point one four into ten, तो कितना आ जाएगा इकतीस पॉइंट चार मीटर वो दूरी चलेगा। कितनी चलेगा, इकतीस पॉइंट चार मीटर दूरी। अब बात करते हैं विस्थापन की। जो इसने लिखा नहीं समझना में, हमें समझना है केवल विस्थापन। विस्थापन क्या होता है, प्रारंभिक बिंदु ये है, अंतिम बिंदु ये है। अब दोनों समझ लो, दोबारा मैं समझा देता हूं आपको। देखिए तो दूरी कितनी चला, अलग लिख देता हूं एक बार। तो इस वाले पथ पर वो कितनी दूरी तय करा, टू पाई आर का आधा, वृत्त की परिधि का आधा, यानी कि कितना, पाई आर. पाई की वैल्यू 3.14 और आर की वैल्यू 10 मीटर, तो कितना आ गया 31.4 मीटर। अब निकालना है विस्थापन, इंपॉर्टेंट है विस्थापन कैसे निकालते हैं। देखिए उसने चलना स्टार्ट किया ए पॉइंट से, दूसरा पेन यूज करता हूं। उसने चलना स्टार्ट किया ए पॉइंट से, कहां पर गया, बी पॉइंट तक। ए प्रारंभिक बिंदु, बी अंतिम बिंदु, इन दोनों के बीच की परिभाषा कहती है विस्थापन की न्यूनतम दूरी होगी। अब एक तो दूरी ये है, एक दूरी ये है, क्या मुझे आप बता सकते हैं कौन सी दूरी लेंगे, कौन सी दूरी न्यूनतम होगी? आप बताइए इसमें से छोटी दूरी कौन सी होगी, ये वाली, वन वाली या टू वाली? तो आप कहेंगे सर छोटी दूरी वन वाली होगी, यानी कि ये दूरी, और ये दूरी कहलाती है वृत्त का व्यास, और वृत्त का व्यास होता है टू are, यानी कि त्रिज्या का दो गुना, तो कितनी आ जाएगी 20 मीटर। तो यहाँ से भी आप देख सकते हैं दूरी 31 मीटर है और विस्थापन 20 मीटर है, यानी कि विस्थापन सूक्ष्मतम यानी कि छोटी दूरी होती है दो बिंदुओं के बीच की, और दूरी कुल दूरी होगी अब तक की। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा आपका दूरी होगी इकतीस पॉइंट चार यानी कि टू पाई आर बटे दो, और विस्थापन कितना होगा टू are यानी कि व्यास के बराबर होगा, और व्यास कितना होगा बीस। ठीक है, तो ये क्वेश्चन इसका आंसर ये है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। ये क्वेश्चन करने से पहले आपको दिशाओं का ज्ञान होना चाहिए कि दिशा किस तरह से लेते हैं। देखिए हम इस तरफ से खड़े होते हैं, अगर सूरज सूर्य जिस तरफ से निकलता होता है उसको बोलते हैं पूर्व दिशा, और इसके ठीक सामने वाली, इसके ठीक पीछे वाली दिशा को बोलते हैं पश्चिम। इसके ऊपर वाली दिशा को लिखते हैं नॉर्थ यानी कि उत्तर दिशा, और सबसे नीचे वाली को दिशा को लिखते हैं दक्षिण दिशा। ये आप हमेशा के लिए याद रखेंगे, जब भी दिशा के क्वेश्चन आएंगे आप एक साइड में इस तरह से डायग्राम बना लेंगे तो आपका कभी भी गलत नहीं होगा। ठीक है, राइट साइड में पूरब, लेफ्ट साइड में पश्चिम, ऊपर उत्तर, नीचे दक्षिण। उसने कहा एक आदमी किसी स्थान से उत्तर दिशा की ओर चलना शुरू करता है। आप उत्तर कहाँ है? ऊपर, तो आप ऊपर की तरफ चलना स्टार्ट कीजिए, ये पॉइंट है। उत्तर दिशा की ओर चलना शुरू करता है, जैसे जैसे वो बोलेगा आपको वैसी वैसी चलना है। अतः चार किलोमीटर चलने के पश्चात, अब ये दूरी चला वो चार किलोमीटर, चार किलोमीटर चल के वो यहाँ आ गया, वह दाईं ओर मुड़ जाता है। अब मुझे बताइए आप यहाँ खड़े हो तो दाईं आपका इधर होगा या इधर होगा? तो ये तो बायां है आपका, क्या है बायां। उसने कहा दाईं तरफ मुड़ना है, ये आपका दायां है, तो आपको इधर मुड़ना है। तो आपने क्या किया, इधर मुड़ गए, कितना, तीन किलोमीटर चलकर रुक जाता है। इधर कितना चला, तीन किलोमीटर। प्रारंभिक बिंदु ये था, अंतिम बिंदु ये था। तो उसने कहा कि आदमी द्वारा तय की गई कुल दूरी, द्वारा तय, ये क्या लिखा हुआ है, तय कुल दूरी, कुल दूरी कितना चला वो, क्या करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे, चार प्लस तीन कितना आ गया, सात किलोमीटर। तो कुल दूरी वो कितना चला, सात किलोमीटर। पहला आंसर ये निकल गया, कुल दूरी। अब वो पूछेगा विस्थापन, क्या पूछेगा, विस्थापन। विस्थापन क्या होगा, देखिए दोबारा समझ लीजिए। प्रारंभिक बिंदु है ए, अंतिम बिंदु है बी, इन दोनों के बीच की न्यूनतम दूरी बताइए, ये दूरी होगा या ये होगा न्यूनतम? तो सर कौन सी दूरी होगा, ये वाली। और इस दूरी को कैसे निकालेंगे, पाइथागोरस प्रमेय से फॉर्मूला लगाएंगे। ए इसको मान ले अगर C, A C square plus B C square बराबर ए बी स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। तो A B square, A C square कितना है, चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर बराबर किसके, ए बी स्क्वायर। तो ए बी स्क्वायर का मान कितना आ जाएगा, चार चौक सोलह, तीन तीन नौ, कितना आ गया? 25 और ये किसका वर्ग होता है? पाँच का। तो ए बी का मान आ गया पाँच किलोमीटर। तो आप देखेंगे कि आपके पास कुल दूरी आई सात किलोमीटर और कुल विस्थापन कितना आया? पाँच किलोमीटर। तो इस तरह से हम दूरी और विस्थापन निकालते हैं। अगर आपको कोई अभी भी दिक्कत है कि दूरी और विस्थापन कैसे निकालते हैं तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा किस तरह से दूरी और विस्थापन निकालते हैं। अब चलिए स्टार्ट करते हैं नया टॉपिक। नया टॉपिक है हमारा एक समान गति एवं असमान गति। इससे पहले देखते हैं अब तक जो हमने पढ़ा है उसके क्या-क्या क्वेश्चन आए हैं, क्या हम कर सकते हैं उन क्वेश्चन को, ये हम देखना है। चलिए देखते हैं, इसकी एक्सरसाइज देखते हैं एक बार। बहुविकल्प होगा तो औसत चाल निकालना है, इसमें ब्रेक लगे, इसमें, इसमें नहीं है। अब तक जो पढ़ा है हमने वही क्वेश्चन हम करेंगे। देखिए ये क्वेश्चन आया, किसी गतिमान वस्तु के लिए विस्थापन एवं तय की गई दूरी का अनुपात होगा। तो मैंने आपको बताया था कि जो किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी होती है, क्या होती है दूरी, हमेशा या तो बड़ी होगी या बराबर होगी विस्थापन के, या तो बड़ी होगी या क्या होगी, बराबर होगी विस्थापन के। उसने कहा विस्थापन तथा समय की विस्थापन एवं तय की गई दूरी का अनुपात, यानी कि दूरी का विस्थापन का नहीं पूछा, विस्थापन से दूरी का, तो दूरी को इसके बटे में ले जाएंगे तो ये विस्थापन ऐसा समझ लीजिए, ये लिखा है इस तरह से ग्रेटर देन, दूरी इसके बटे में आएगी तो यहाँ वन बचेगा, ये बचेगा विस्थापन बटे दूरी। तो आप देखेंगे कि विस्थापन बटे दूरी का मान लेस देन क्या होगा, इक्वल टू वन। दूरी और विस्थापन का मान less than equal to one होगा, तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा करेक्ट हो जाएगा, पहला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा कि विस्थापन और दूरी का अनुपात हमेशा एक से छोटा होता है और दूरी और विस्थापन का अनुपात हमेशा एक से बड़ा होता है। अगर ये उल्टा पूछ लेता दूरी का विस्थापन से अनुपात, तो क्या हो जाता है, ये बदल जाते, greater than equal to one. दोनों आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद और अभी ये नहीं पढ़ा आपने कुछ भी, चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं एक समान गति। किस तरह क्या होती है एक समान गति, वो देखते हैं। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा एक समान और असमान गति। देखो क्या हुआ, आप ऐसा समझिए ये एक सड़क है, इस सड़क पर आपकी गाड़ी चल रही है, ये गाड़ी है, इसकी चार पोजीशन, पहले यहाँ आती, फिर यहाँ आ गई, फिर यहाँ आ गई, और एक और बना लीजिए, ये यहाँ आ गई।
मतलब जब समय स्टार्ट हुआ जीरो टाइम पर, जीरो घंटे हुए थे, तो इसके द्वारा तय की गई दूरी भी कितनी थी? जीरो। कितनी थी? जीरो। अब दो घंटे बीत गए, ये दो घंटे में 40 किलोमीटर चल गई। कितनी चल गई? 40 किलोमीटर। फिर अगले दो घंटे बीते, ये 40 किलोमीटर फिर चल गई अगले दो घंटे में। फिर अगले दो घंटे बीते, मतलब कितना टाइम हो गया? दो चार छः घंटे हो गए टोटल। टोटल की बात नहीं कर रहा मैं, अगले दो घंटे की बात कर रहा हूँ। फिर ये 40 किलोमीटर चली। एक तो ये केस है। दूसरा केस क्या बनेगा कि वो यहाँ पर भी जीरो था टाइम और दूरी भी जीरो चली। अगले दो घंटे में वो चल गई 50 किलोमीटर। फिर अगले दो घंटे में वो चल गई 20 किलोमीटर। भीड़ भाड़ मिली उसे रास्ते में तो निकलने में टाइम मिल गया, मार्केट चले गए वो। उसके बाद अगले दो घंटे में वो 80 किलोमीटर चली गई, यहाँ पर छीड़ मिली रोड पर, भगा दी खूब। ठीक है, तो आप दो केस यहाँ पर देख रहे हैं। एक तो पहला केस, पहला केस में आपको ये दिख रहा होगा कि यहाँ पर समान समय में यहाँ दो घंटे बीते, यहाँ भी दो घंटे बीते, यहाँ भी दो घंटे बीते, उसके द्वारा तय की गई दूरी यहाँ भी 40 किलोमीटर, यहाँ भी 40 किलोमीटर, यहाँ भी 40 किलोमीटर। मतलब यहाँ पर है समान समय और क्या है? समान दूरी। समान समय और समान दूरी। यहाँ पर आप देखेंगे समय तो समान है, समान समय है, लेकिन उसके द्वारा तय की गई दूरी असमान है। दूरी क्या है? असमान दूरी। तो ऐसी गति जिसमें कोई वस्तु समान समय में समान दूरी तय करे, ये वाली, उसको आप बोलते हैं एक समान गति। क्या बोलते हैं? एक समान गति। और अगर समान समय में असमान दूरी तय करती है तो उसको बोलते हैं हम असमान गति। क्या बोलते हैं? असमान गति। तो समान गति और असमान गति का मतलब कि यदि कोई वस्तु समान समय अंतराल में समान दूरी तय करे तो वह एक समान गति से विचलन कर रहा है, इस जैसे घड़ी की सुइयों की गति। आप देखेंगे क्या एक सेकंड का अंतराल कभी दस सेकंड के बराबर हो सकता है? सेल खत्म हो गई तो वो बात अलग है, वो बात नहीं कर रहा मैं, रुक रुक जाती है। क्या आप देखेंगे लगातार बिल्कुल एक कांस्टेंट चाल से इस तरह से सब फिक्स है, समान समय में समान दूरी चलेगी उसकी सुई, ठीक है। तो ऐसी गति कहलाती है एक समान गति। और एक समान गति के लिए अगर आप दूरी और समय में ग्राफ बनाइए, ये दूरी ये समय, वो एक्स एक्सिस पर आपने क्या लिया समय, और वाई एक्सिस पर आपने क्या ली दूरी, तो दोनों के बीच जो ग्राफ आता है वो ग्राफ इस तरह से एक सरल रेखा आएगा। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, कैसा आता है? सरल रेखा। और अब आप देखेंगे दूसरा असमान गति, या तो ये मान लीजिए या ये मान लीजिए। अब आप देखेंगे असमान गति। असमान गति में यदि कोई अलग अलग दूरी अलग समय में पूरी करे, तब वह असमान गति से विचरण कर रही होती है, जैसे सड़क पर कार की गति। आप डेली लाइफ में अपनी देखोगे असमान गति, जिसमें कोई वस्तु हर एक घंटे में अलग अलग दूरी तय करती है, क्योंकि कहीं पर उसे भीड़ मिलेगी, कहीं पर उसे खाली मिलेगा, फिर भीड़ मिलेगी, बहुत टाइम तक जाम मिल सकता है, बहुत टाइम तक खाली सड़क मिल सकती है। तो अलग अलग समय में वो अलग अलग दूरी तय करती है, तो ऐसी गति कहलाती है असमान गति। क्या कहलाती है? असमान गति। तो इस गति में जो दूरी और समय के ग्राफ आएगा वो किस तरह से भी आप बना सकते हैं, बस सीधी लाइन मत बनाना, उन्होंने इस तरह से दिखा दिया। ठीक है, सीधी लाइन किसको प्रदर्शित करती है? एक समान गति को, और तिरछी मिर्ची लाइन किसको प्रदर्शित करती है? असमान गति को। तो उम्मीद करता हूं आपको समझ आ गया होगा एक समान गति और असमान गति। एक समान समान समय में समान दूरी, असमान में समान समय में असमान दूरी। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है असमान गति के दो प्रारूप हो सकते हैं। जो असमान गति है उसके दो प्रारूप है, एक त्वरित गति और एक मंदन गति। त्वरित गति का मतलब है कि आपने स्कूटी चलानी स्टार्ट की है, कार चलानी स्टार्ट की है, खूब एक्सेलरेटर तेजी से दबाते जा रहे हो, लगातार दबाते जा रहे हो, तो वो है आपकी त्वरण गति। और आपने तुरंत क्या हुआ, आपने देखा सामने से कोई व्यक्ति सड़क को पार कर रहा है, आपने ब्रेक लगाना स्टार्ट कर दिया तो गाड़ी रुकने लगेगी, धीरे धीरे मंदी होने लगेगी, तो उस गति को बोलते हैं मंदन गति। क्या बोलते हैं? मंदन गति। तो यदि वस्तु की गति समय के साथ लगातार बढ़ रही है तब वह त्वरण गति कहलाएगी। अभी मैंने आपको बताया कि लगातार आपने स्पीड दी हुई है, लगातार तेजी के साथ वो चल रही है, तो कौन सी गति है? त्वरण गति। उसका ग्राफ इस तरह से आएगा और आप देखेंगे कि इस तरह से हैप्पी फेस, इस तरह से आप देखेंगे कि जो मंदन गति होगी, यदि वस्तु की गति समय के साथ लगातार घटती रहे तब वह मंदन गति कहलाएगी और उसका ग्राफ इस तरह से आएगा। ठीक है, तो ये या आप मान सकते हैं इस तरह से आएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप देखेंगे कि आपके पास गति के दो प्रकार यहाँ और पढ़ ली हमने, समान त्वरित और मंदन। आप लगातार बाइक को चला रहे हैं, तेजी के साथ भगा रहे हैं, फुल स्पीड दे रहे हैं, देते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं लगातार, तो त्वरण गति है। और जैसे ही दिखा आपको कि अब गड्ढा आने वाला है या भीड़ भाड़ आने वाली है या सामने से कोई आ रहा है, तो आपने ब्रेक लगाना धीरे धीरे स्टार्ट कर दिए और उसकी गति लगातार कम होती जा रही है, तो उस स्थिति को बोलते हैं मंदन गति, यानी कि वो मंद पड़ती जा रही है, धीमी होती जा रही है। ठीक है, चलिए इसके बाद स्टार्ट करेंगे हम चाल। तो नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट पार्ट में हम चाल और विस्त-, चाल और आपका क्या देखेंगे, वेग देख लेंगे और गति की समीकरण देख लेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।